अनार के बहुत चमदकारी फायदे हैं, अनार किसी जड़ी बूटी से कम नहीं माना गया है, अनार अवसली गुड़ों से भरपूर है आज हम अनार के ऐसे चमदकारी फायदे बताएंगे कि अगरे दिन से आप इसका सेवन करना सुरू कर दिये अगर आप 30 दिन तक एक गिलास अनार का जूस का सेवन करते हैं, तो आप इसके चमदकारी फायदे देखी हुए अनार का जूस सरीर को तरोता जाए और ताकत से बरपूर रखता है, सरीर में उर्जा का संचार करता है और सरीर की पोरसब्ती को बढ़ाता है, यह सहत का खजाना है और मिमारियों को दूर करता है अनार के रस में ठोड़ा सहत मिलाकर पेने से आपकी ताकत को दस गुना बढ़ा देगा और आप रहेंगे स्वस्ट और जिंभर, ताकत से बरपूर, चूस्ट और तनदुरुस्ट अनार का जूस रामबाड की तरह काम करता है, सहत के लिए बहुत फाइदे मन्द है अनार के दस बड़े फाइदे हैं, जो जानकर आप हैरान हो जाएंगे पोसक तत का खजाना है, हर किसी को डायट में अनार का जूस सामिल करना चाहिए आए जानते हैं अनार के जूस के दस बड़े बड़े कौन से फाइदे हैं नमबर वन, खून बढ़ाता है, सरीर में खून की कमी को दूर करता है, खून साफ करता है हीमोगलोबिल लेवल मिंटेन रखता है नमबर दो इम्मूटी बढ़ाता है नमबर तीन सरीर में पानी की कमी दूर करता है नमबर चार दिल को स्वस्त रखता है नमबर पास ब्लेड प्रेसर को मिंटेन रखता है नमबर छे बालों को जहड़ने से बचाता है भूक ना लगने के समस्या को दूर करे पाचन दूरस रखता है नमबर आठ कील मुहा से दूर करे नमबर दू ओजन कम करने में भी सहायक है नमबर दस शरीर उर्जा से भरा रखता है अनार का जूस रामबाड की तरह काम करता है सहत के लिए बहुत फादे मंद है तो आईए आपके साथ बनाना सुरू करते हैं तो फिरिज से कुछ फिरिज अनार ले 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 लेते हैं अनार को आगे पीछे कट कर लेते हैं अनार को चार भाग में कट कर लेते हैं अनार के बीच को निकाल लेते हैं अनार के बीच को निकार लिया है अनार के दाने को जार में आइट करते हैं जूस त्यार कर लेते हैं पानी डाल कर जूस बनकर त्यार हो गया है छान लेते हैं चम्मा से रवा कर जूस निकार लेते हैं जूस को गिलास में निकार लेते हैं जूस बनकर त्यार हो गया है तेरिस गारडन से कुछ पदीने के बत्ते लेकर आते हैं उससे दानिस कर लेते हैं जूस को बहुत ही एल्डी टेस्टी जूसमन करते यार है इस रश्ट्री को आप जरूर ट्राइ करें अब भी बनाएं पिएं जुआ करें अपने फैमिली फेर्मिल से एपने थेज़ करें थांउस वार वाचिंग माई वीडियो अचिस वार वाच